आज की रेसिपी में हम बनाएँगे फ्रूट कस्टर्ड, वो भी वनीला फ्लेवर वाला। तो सबसे पहले दूध को बॉईल कर लेंगे, उसमें डाल देंगे फोर से five tablespoon custard powder. Custard powder को डायरेक्टली नहीं डालेंगे, इसमें डाल देंगे थोड़ा सा गर्म दूध और उसका एक मिक्सचर तैयार कर लेंगे, क्योंकि डायरेक्टली डालने से उसमें लम्स आ जाएँगे। फिर दूध में डाल देंगे और उसमें एक अच्छा सा येलो कलर आ जाएगा। वनीला फ्लेवर आप चाहें तो कोई भी फ्लेवर का यूज़ कर सकते हैं कस्टर्ड पाउडर। यहाँ पर हम वनीला फ्लेवर का मेरे घर पर अवेलेबल था तो हमने वही यूज़ किया है। अब हम इसमें दूध में डाल देंगे और इसको रेगुलरली चलाते रहेंगे, क्योंकि कस्टर्ड पाउडर डालने के बाद मिल्क काफ़ी थिक हो जाता है। नहीं तो अगर हम इसको चलाएँगे नहीं तो ये बेस में लग जाएगा, तो इसको रेगुलरली चलाते रहना है। और इसमें हम अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग शुगर भी डालेंगे। तो हमने यहाँ पर आधे कप शुगर डाली है, ड्राई फ्रूट्स डाल दिए हैं। शुगर अच्छे से मेल्ट हो गई है, थोड़ा सा बॉयल आने के बाद ये काफ़ी थिक हो जाएगा। फ्रूट्स हम बहुत ही ज़्यादा गर्म में नहीं डालेंगे, इसको थोड़ा रूम टेम्परेचर तक ठंडा होने देंगे, उसके बाद ही फ्रूट्स डालेंगे। फ्रूट्स डालने के बाद इसको हम फ्रिज में ठंडा होने के लिए रख देंगे, फिर उसके बाद ही सर्व करेंगे तब। और बहुत ज़्यादा ठंडा होने के बाद काफ़ी थिक हो जाता है। यहाँ पर हमारा फ्रूट कस्टर्ड ऑलमोस्ट बनकर तैयार हो गया है। एक बार ज़रूर घर पर ट्राई कीजिएगा।